हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मनीष और आप देख रहे हो देसी फार्मिंग। और यहाँ पे कर रहा हूं मैं देसी बर्ड फार्मिंग यानी कि देसी मुर्गी पालन। और आज हम बनाने वाले हैं एक होममेड इंक्यूवेटर, यानी घर में तैयार किया हुआ इंक्यूवेटर। अभी तक जो मैंने इंक्यूवेटर बनाए हैं आप लोगों को दिखा देता हूं। और आज मैं एक नया इंक्यूवेटर बनाने जा, जा रहा हूं जो कि थोड़ा सा इन इंक्यूवेटर से काफ़ी बड़ा है। तो दोस्तों अभी तक मैंने जो इंक्यूवेटर बनाए हैं वो ये इंक्यूवेटर हैं। इनमें एग लगे हुए हैं, अंडे लगे हुए हैं हैचिंग के लिए, और इनसे मैं अभी तक काफ़ी चूज़े निकाल चुका हूँ। लगभग मुझे छः सात महीने हो चुके हैं इनको बनाए हुए, इनको चलाते हुए। और एक एक करके खोल के भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आ, मेरे पास कुछ देसी मुर्गियाँ हैं बीस के आसपास, और वो मुझे अंडे देती हैं और उन्हीं अंडों को मैं इनमें रखता हूँ हैचिंग के लिए। ये हमारा एक छोटा छोटा सा सिस्टम है। क्या क्या चीज़ें लगती हैं आप लोगों को मैं पूरा दिखा दूंगा, बना दूंगा क्या क्या चीज़ें लगी हुई हैं। और ये मेरे छोटे छोटे इंक्यूवेटर हैं, किसी में तीस एग आते हैं, किसी में चालीस आते हैं, किसी में पचास आते हैं। इस तरह से इसमें से फ़िलहाल चूज़ा निकल चुका है, कुछ एग इसमें से सही से ख़राब हो चुके हैं, इसी को मैं रिप्लेस करने जा रहा हूँ। इसमें अभी एक चूज़ा पड़ा हुआ है, बाकी चूज़े निकल चुके हैं, हटा दिए हैं, और कुछ अंडे पड़े हैं जो ख़राब हो चुके हैं। ये मेरे इंक्यूवेटर हैं जो कि अलग अलग तरह के हैं, अलग अलग बॉक्स में बने हुए हैं, सब गत्ते के बॉक्स हैं, सब में अलग अलग सिस्टम है। अभी तक बहुत अच्छा रिजल्ट तो मुझे इनमें नहीं मिला हुआ है, क्योंकि मान लीजिए अभी छः मुझे छः महीने हुए हैं करते हुए, तो इस वजह से इन पर बहुत अच्छा रिजल्ट मुझे नहीं मिला है। कोशिश करूंगा कि अच्छे से अच्छा बना सकूं। वैसे ऑटोमेटिक ट्रे भी इसमें लगाई थी मैंने, लेकिन अभी तक सफल नहीं हुआ है मेरा ये सिस्टम। ये मेरी सभी इनकी ऑटोमेटिक ट्रे हैं जो कि अभी ठंडियों में मैंने नहीं लगाई हैं, हटा रखी हैं, गर्मियों में फिर से यूज़ करूंगा। और ठंडियों में भी करी जा सकती हैं, लेकिन कुछ ना कुछ कारण से इनमें रिजल्ट मुझे कम अच्छा मिला, कोई प्रॉब्लम मिली रही है, इसकी वजह से मैंने इनको नहीं लगाया है। तो चलिए एक नया इंक्यूवेटर बनाते हैं। तो दोस्तों आपने देखा जो मैंने इंक्यूवेटर बनाए हुए हैं, और अभी मैं एक नया इंक्यूवेटर बनाने जा रहा हूं। उसमें कौन कौन सा सामान लगेगा, क्या क्या चीज़ें अवेलेबल हैं हमारे पास और किस तरह का बनता है आप लोगों को लिए, वो मैं आप लोगों को दिखाता रहूँगा, और किस तरह से बनता है पूरा मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करूँगा। ठीक है दोस्तों, इस इंक्यूवेटर में क्या क्या लगने वाला है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। पहले तो एक थर्माकोल सीट, ये मैंने आधा इंच ली है क्योंकि ये काफ़ी मोटा है गत्ता, इसलिए मैंने इसमें आधा इंच सीट लगा रहा हूँ थर्माकोल की, अन्यथा आप एक इंच भी लगा सकते हो। और इसको चिपकाने के लिए फेविकोल और काटने के लिए आप ब्लेड का यूज़ कर सकते हो, या फिर आप सेविंग करने वाली ब्लेड का भी यूज़ कर सकते हो। और रखने के लिए एक स्केल या कोई भी आप सीधी चीज़ ले सकते हो रख करके इसको काटने के लिए। और यहाँ पे टेप की भी ज़रूरत पड़ेगी। और यहाँ पर मैं लगा रहा हूँ होल्डर, एक छः होल्डर कम से कम मैं इसमें लगा रहा हूँ, क्योंकि दो नीचे साइड में लगाऊंगा और चार ऊपर लगाऊंगा। इसमें अभी फ़िलहाल एक डीसी फ़ैन लगा रहा हूँ, दो डीसी फ़ैन लगेंगे, लेकिन अभी मैं एक डीसी फ़ैन लगा रहा हूँ। और वायर वायर लगा रहा हूँ। वायर को रोकने के चिपकाने के लिए टेप का यूज़ करूँगा और कसने के लिए पेचकस का। और जो भी चीज़ें इसमें लगती जाएंगी वो मैं आप लोगों को बताता जाऊँगा। और इसमें और भी एक चीज़ लगेगी, वो है मेन है आपका कंट्रोलर, जो कि मैं एक डीसी कंट्रोलर इसमें लगाऊंगा। वो अभी दूसरे बॉक्स में लगा हुआ है, मैं आप लोगों को जब लगाऊंगा तब दिखा दूंगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं इस थर्माकोल सीट को मैं चिपका लेता हूँ। दोस्तों मैंने नीचे की जो सीट है उसको चिपका दिया है और इसके बाद में इन ईंटों को रख दिया है ताकि अच्छी तरह से चिपक जाए। और यहाँ पर देखिए मैंने चारों तरफ इसमें टेप लगा दिया है, क्योंकि ये बार रोज़ हमेशा ये खुलेगा और बंद होगा, तो इससे ये बीच से क्रैक हो जाएगा, टूट जाएगा, इसलिए मैंने टेप लगा दिया, थोड़ी मजबूती बनी रहेगी। और हाँ, अब बाकी का ये साइड का पोर्शन भी हम और लगा लेते हैं।
तो दोस्तों मैंने थर्माकोल को चारों तरफ से चिपका लिया अच्छी तरह से, आप लोग देख सकते हो। और अभी इसमें मैं करने वाला हूँ वायरिंग। तो कहाँ कहाँ पे किस तरह से वायरिंग करूँगा, ये वायरिंग करने के बाद मैं आप लोगों को समझा दूंगा। कुछ बल्ब मैं डायरेक्ट जोड़ूंगा तो कुछ बल्ब मैं कंट्रोलर से जोड़ूंगा ताकि वो टेम्परेचर को कंट्रोल करते रहे। तो वो मैं आप लोगों को बाद में समझा देता हूँ, पहले मैं इनकी वायरिंग कर देता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर होल्डर कुल लगा लिया है। मैंने कुल इसमें पांच होल्डर लगाए हैं, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, इधर डीसी फैन, एक होल्डर इधर और एक होल्डर इधर और एक होल्डर इधर। अब सबका काम क्या होगा, ये दो होल्डर रहेंगे, ये पानी इनके नीचे रहेगा तो ये थोड़ा सा नमी बनाएंगे, ह्यूमिडिटी बनाएंगे। और ये दोनों होल्डरों में मैं लगभग जीरो वाट के बल्ब लगा दूंगा, उनमें भी जीरो वाट, इसमें भी जीरो वाट, तो ये मतलब चार बल्ब मैं जीरो वाट को के लगा दूंगा। और इसमें जो लगाऊंगा इसमें सौ वाट का बल्ब लगेगा। तो इस तरह से इसमें यह सेटिंग मैंने की है और यहाँ से मैंने सारे वायर निकाल दिए। अब इसके अलावा भी जब मैं चाहूँगा तो इनको चेंज भी कर सकता हूँ, कोई भी डायरेक्ट कर सकता हूँ और कोई मतलब कंट्रोलर से कर सकता हूँ। तो मतलब जो मैं चाहूँ, जिसको चाहूँ मैं कंट्रोलर से कर सकता हूँ, जिसको चाहूँ डायरेक्ट। क्योंकि ठंडियों का दिन है और थोड़ा सा टेम्परेचर बनाने में प्रॉब्लम होती है, इसलिए जितने भी अंदर के चार होल्डर हैं, ये ये और ये दोनों, ये चारों लगभग मैं डायरेक्ट ही करूँगा और इसमें जीरो वाट के बल्ब लगाऊंगा। डीसी फैन को कनेक्ट करूँगा बैटरी से, क्योंकि जो इन्वर्टर वाली बैटरी है उससे मैं सारे कंट्रोलर भी चलाता हूँ और उन्हीं से इसको मैं कनेक्ट कर दूंगा डीसी फैन को। फिलहाल मैंने एक ही डीसी फैन लगा लगाया हुआ है, एक इधर अगर जरूरत पड़ेगी तो इधर भी एक और लगा दूंगा, क्योंकि अभी मेरे पास एक ही अवेलेबल है। तो अभी इसमें बांधना रह गया मेरा कंट्रोलर। चलिए अब कंट्रोलर को बांध लेते हैं, उसके बाद में हम आपको नेक्स्ट स्टेप बताते हैं। तो दोस्तों ये इंक्यूबेटर बनके तैयार है। मैंने इसमें जेनरिक का एक डीसी जो डीसी कंट्रोलर लगा हुआ था दूसरे वाले में, तो मैंने इसमें लगा दिया है और इसकी लगभग सेटिंग भी पहले से कर रखी है, तो मैं सेटिंग भी नहीं कर रहा हूँ अभी। और जो भी वायरिंग थी मैंने वो सब तार जोड़ दिए हैं। इसको केवल मैंने कंट्रोलर से जोड़ा है, बाकी सब मैंने जो भी होल्डर्स हैं ये जीरो वाट बल्ब लगेंगे इसमें और ये डायरेक्ट लाइट से ही चलते रहेंगे कंटिन्यू। तो दोस्तों चलिए अब इसकी हम टेस्टिंग करते हैं। और आप लोगों से गुजारिश है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं। कमेंट में कोई सवाल हो तो ज़रूर लिखें और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें। तो इसको चलिए इसको टेस्ट करते हैं आप।
तो दोस्तों मैंने इसको देखो डीसी सेट चालू कर दिया है और लाइट को भी लगा दिया है, इसको ऑन कर दिया है, आप लोग देख सकते हो। और ये सौ वाट का बल्ब है और इसके साथ में इधर जीरो वाट के दो रेड बल्ब लगे हुए हैं ऊपर, और नीचे जो लगे हुए हैं वो जीरो वाट के वाइट बल्ब हैं बल्ब हैं। <clears throat> तो ये इस तरह से मैंने इसको बंद कर दिया।
तो
चलिए इसको थोड़ी देर के लिए मैं इसको किसी चीज़ से बंद कर देता हूँ ताकि इसके अंदर टेम्परेचर बनता रहे और देखता हूँ। दोस्तों ये लगभग मेरा कंप्लीट हो चुका है। आ, अब इसमें अंडे आज हो सकेगा तो आज इसमें हैचिंग के लिए अंडे भी मैं रख दूंगा, थोड़ी देर इसको टेस्टिंग के लिए छोड़ दूंगा और नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा किस तरह से मैंने अंडे वगैरह रखे हुए हैं और कैसे इनकी हैचिंग हो रही है।
तो दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। कोशिश करूंगा कि आप लोगों के लिए और अच्छे से अच्छा वीडियो बना करके अच्छी तरह से आप लोगों को सिखा सकूं। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में इसकी जो एग हैचिंग के लिए। तो अब तक बने रहिए आप अपने दोस्त मनीष कुमार के साथ और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।